जब हाईवे पर मचलियों से भरी पिकप पल्टी तो लोगों ने इस आपदा को अवसर में बदलने में जरा भी देर नहीं लगाई सडक पर बिखरी मचलियों को उठाने के लिए लोगों की भारी भीर लग गई ये घटना राइपूर के मंदिर हसोद इलाके में हुई दरसल मंगलवार की दोपहर मंदिर हसोद चौक की सडक से राइपूर की ओर आ रही फिश वैन संतुलन बिगड़ने से पलट गई थी जब ड्राइवर ने चौक पर गाड़ी मोड़ी तो मचलियों और पानी का वजन एक तरफ होने की वज़े से गाड़ी का संतुलन बिगड़ गया और वो पलट गई इसके बाद जैसे तैसे ड्राइवर ने खुद को बाहर निकाला लेकिन तब तक सडक पर शाम की दावत का जुगाड़ करने वालों की भीर लग चुकी थी रास्ते पर बिखरी मचलियों को लेकर कई लोग भाग गए घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस आई जब पुलिस आई तो लोगों को रोका गया आपको बता दें कि ये हादसा मुख्य सडक पर हुआ था और इस हादसे के चलते करीब एक घंटे तक सडक पर यातायाद भी रुका रहा जहां कुछ लोग मचलियां लेकर भाग गए वही कुछ हिस्थानी लोगों की मदद से वाहन को सीधा किया गया मचलियां वापस गाड़ी में डाली गई और उन्हें रायपूर की तरफ भेजा गया मंदिर हसौद पुलिस ने बताया कि इस घटना में किसी को चोट नहीं आई है और नाहीं किसी ने कोई सिकायत दर्ज कराई है ये मोर्तिकाया पोचि हम लीपाचे ने घज अ ने… मेई बात चाई हम लीपाचे बढ़स हो अखम लीपाचे बात है ये लिए लän—